हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएँगे घर के ही सामान से बहुत ही क्रिस्पी और लाजवाब नाश्ता, बिना बेले बिना फटे, बहुत ही आसान तरीके से। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बना के देखना। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ पे हमने एक पैन लिया, इसमें दो कप पानी डाल दिया है और थोड़ा सा नमक, हरा धनिया और हरी मिर्च को डाल दिया है। पानी थोड़ा सा गर्म हो गया है, अब इसमें हम एक कप सूजी डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। और देखिए सूजी ने इतनी जल्दी सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और जब ये पैन छोड़ने लगे इस तरह से, तो इसे हम ढक देंगे और गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। अब यहाँ पे हमने ये चॉपर लिया है, इसमें हम प्याज को हमने काट के इस तरह से डाल दिया है। इससे होगा कि इससे बहुत बारीक बारीक प्याज कट जाएगा। देखिए इस तरह से हमने प्याज में थोड़ा सा लाल मिर्च डाल दिया था। अब यहाँ पे हमने उबले हुए आलू लिए हैं तीन, इसे हम इस तरह से मैश कर लेंगे अच्छे से। तो आलूओं को हमने ये मैश कर लिया है। सब्जियाँ आप अपने पसंद की कोई भी ले सकते हो। यहाँ पे हमने गाजर, शिमला मिर्च, धनिया डाल दिया है काट के। यहाँ पे हमने बारीक बारीक काटा है, प्याज भी डाल दिया। अब यहाँ पे चाट मसाला, एक चौथाई टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च और आधा टीस्पून हमने काली मिर्च लिया है और आधा टीस्पून हमने चिली फ्लेक्स लिए और स्वाद के अनुसार नमक और आधा टीस्पून हमने यहाँ पे गरम मसाला भी लिया है और अदरक डाल दिया है ग्रेट करके। इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसे हाथ से मिक्स करेंगे, हाथ से अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। आप चाहे तो चम्मच से ही मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम छोटे-छोटे इस तरह से हम बॉल बना लेंगे। हम अपने डो को देख लेते हैं। तो देखिए ये अच्छे से सूजी फूल गई है। इसे थोड़ा सा हम इस तरह से गूँथ लेंगे, छोटा सा एक पार्ट लेंगे और इस तरह से अच्छे से फैला लेंगे। बस इसे अच्छे से हम चारों तरफ से बंद कर देंगे। जिस तरह से हम कचौड़ी भरते हैं ना, बस उसी तरह से करना है। अगर आपके हाथों में चिपके तो इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं, लेकिन हमारा यहाँ पे नहीं चिपक रहा है। बस हल्का सा फैला लेंगे हाथों पे और इसमें हम आलू की स्टफिंग रख के अच्छे से इसे इस तरह से बंद कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने बना लिया है। ऑयल हमने पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो ऑयल ज़्यादा गर्म ना करें। तो देखिए इस तरह से हम डाल देंगे। गैस की फ्लेम हमने अभी मीडियम रखी है।
इस तरह से हमने सारी पैटी डाल दी है। ये पैटी बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार ज़रूर बना के देखना। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। तो देखिए इस तरह से हमने अलट पलट कर क्रिस्पी होने तक इसे हमने सेक लिया है। देखिए इस तरह से ये कलर आ गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। देखिए देखने में कितनी शानदार लग रही है ना, और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इसे हमने निकाल लिया है। ये बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाते हैं। खाने में तो इसका टेस्ट लाजवाब है। तो इस तरह से हमने सर्व कर लिया है टोमेटो केचप के साथ। अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching, take care, bye.